नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आज हम राजस्थान के भूगोल के अंदर नेक्स्ट पार्ट देखने वाले हैं जलवायु। और जलवायु के दोस्तों इस वीडियो के अंदर 35 अति महत्वपूर्ण प्रश्न है जो राजस्थान राज्य की सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए उपयोगी रहेंगे। आप अंत तक एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देख लें। वैसे तो बहुत सारे क्वेश्चन राजस्थान की जलवायु से बनते हैं, लेकिन जो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और गत एग्जामों के अंदर पूछे जा रहे हैं वो 35 क्वेश्चन इस वीडियो के अंदर मैं लेकर आया हूं। दोस्तों चलते हैं दोस्तों क्वेश्चनों की ओर। एक बार सभी मित्र इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और जो नए साथी हैं वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है दोस्तों, जल्दी से आपको देखना है और हर का आंसर आपको अंत में बताना है कि 35 में से आपने कितने क्वेश्चन यहाँ पे सही अटेंड किए हैं। दोस्तों पहला क्वेश्चन, राजस्थान में शीतकाल में वर्षा करने वाले विक्षोभों की उत्पत्ति होती है। राजस्थान के अंदर जो शीतकाल के अंदर वर्षा होती है, जिसको हम माउट के नाम से जानते हैं, वो विक्षोभ है, उनकी उत्पत्ति कहां से होती है? भूमध्य भूमध्य सागर एवं कैस्पियन सागर से, अरब सागर से, लाल सागर से या बाल्टिक सागर से? तो सही रहेगा आपका भूमध्य सागर एवं कैस्पियन सागर से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, क्योंकि आजकल यह नहीं पूछा जाता है कि राजस्थान में शीतकाल में जो वर्षा होती है उसको क्या कहा जाता है क्षेत्रीय भाषा में। आजकल कुछ क्वेश्चन है उसको हटाकर पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। 1000 मिलीबार की समदाब रेखा जुलाई माह में गुजरती है। कहां से गुजरती है दोस्तों? कहां से गुजरती है? 1000 मिलीबार की समदाब रेखा है जो जुलाई माह के अंदर सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़ और झालावाड़ से। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, सिरोही, उदयपुर, प्रतापगढ़ और झालावाड़ से 1000 मिलीबार की समदाब रेखा जुलाई माह के अंदर गुजरती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य में मानसून वर्षा किस दिशा में बढ़ती है? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। राज्य के अंदर जो मानसूनी वर्षा है वो किस दिशा की ओर बढ़ती है, किस दिशा से बढ़ती है दोस्तों, यह आपको बताना है। यहाँ पे ऑप्शन है दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर, दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर, उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर या दक्षिण से उत्तर की ओर। सही आपका रहेगा दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर। दो नंबर ऑप्शन यहां पे सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। जिस जिले में वार्षिक वर्षा में विषमता का प्रतिशत सर्वाधिक है वह है। यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। जो वार्षिक वर्षा है उसमें विषमता का प्रतिशत सर्वाधिक किस जिले में है राजस्थान के अंदर दोस्तों? जैसलमेर जिले के अंदर। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर पांच है दोस्तों, राज्य का आर्द्र जिला कहलाता है। राज्य का आर्द्र जिला किसको कहा जाता है दोस्तों? उदयपुर को, झालावाड़ को, बांसवाड़ा को या चित्तौड़गढ़ को? किसको कहा जाता है? झालावाड़ को राज्य का आर्द्र जिला कहा जाता है।
राजस्थान को दो भागों में बांटने वाली समवर्षा रेखा कौन सी है? कौन सी है जो राजस्थान को दो भागों के अंदर बांटती है दोस्तों? कौन सी है? 50 सेमी। 50 सेमी की जो समवर्षा रेखा है वो राजस्थान को दो भागों के अंदर बांटती है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। जलवायु प्रदेश और जिले हैं, इनको आपको सुमेलित करना है दोस्तों। पहला ये है आपका दोस्तों शुष्क जलवायु प्रदेश। शुष्क जलवायु प्रदेश कौन कौन से जिले आते हैं इसके अंदर? जैसलमेर, बाड़मेर और जोधपुर जो है आपके शुष्क जलवायु प्रदेश के अंदर आते हैं दोस्तों। दूसरा है आर्द्र जलवायु प्रदेश। आर्द्र जलवायु प्रदेश में आते हैं भरतपुर, धौलपुर और उदयपुर दोस्तों। दूसरा है तीस सॉरी सी ऑप्शन है अति आर्द्र जलवायु प्रदेश। अति आर्द्र जलवायु प्रदेश में आते हैं सिरोही, झालावाड़ और बारा। अर्ध शुष्क जलवायु प्रदेश, जो शुष्क जलवायु प्रदेश है उससे थोड़े से कम, वो है आपके यहाँ पे जालोर, पाली और नागौर। चार एक दो तीन, तो ऑप्शन ए सही रहेगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। बंगाल की खाड़ी से आने वाली मानसूनी पवनों को स्थानीय भाषा में कहा जाता है। जो बंगाल की खाड़ी से मानसूनी पवनें आती है उनको स्थानीय भाषा में हम क्या कहते हैं दोस्तों? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, क्या कहते हैं? पूर्वाई दोस्तों। ऑप्शन ए आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और विचार करना है दोस्तों, सही कथन कौन सा है वो आपको बताना है। पहला है राजस्थान में वर्षा दक्षिण और दक्षिण पूर्व से उत्तर और उत्तर पश्चिम की में घटती जाती है, यह सही है दोस्तों। दूसरा है मानसून की अरब सागरीय शाखा राजस्थान में वर्षा का प्रमुख स्रोत है, यह भी सही है। पश्चिमी राजस्थान केवल शीतकाल में वर्षा प्राप्त करता है, यह गलत है दोस्तों। राजस्थान का 50% भाग शुष्क एवं अर्ध शुष्क जलवायु का है, यह भी सही है। यहां पे आपके एक, दो और चार है, ये क्या है दोस्तों? सही है। तो चलते हैं ऑप्शनों की ओर और ऑप्शनों में देखते हैं तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है राजस्थान में कम वर्षा का कारण अरावली पर्वतमाला की निम्न में से कौन सी स्थिति के कारण है? कौन सी स्थिति के कारण जो है राजस्थान के अंदर कम वर्षा होती है दोस्तों? कौन सी स्थिति है राजस्थान के अंदर? तो यहां पे आपका सही रहेगा दोस्तों, इसका मानसून के समानांतर होना। मानसून के समानांतर होने के कारण मानसून के समानांतरण होने के कारण दोस्तों राजस्थान में जो वर्षा है वो बहुत कम हो पाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान में बहुधा सूखा एवं अकाल पड़ने का कारण है। सूखा और अकाल पड़ने का राजस्थान में प्रमुख कारण क्या है दोस्तों? अरावली का दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर प्रसार। ऑप्शन एक आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान में जून माह में न्यूनतम वायुदाब जिस जिले में संभावित है वह है। राजस्थान के अंदर न्यूनतम जो वायुदाब है जून महीने में वो कौन से जिले में रहता है दोस्तों? जैसलमेर जिले में। ऑप्शन तीन आपका यहां पे क्या रहेगा? सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राज्य में अधिकांश वर्षा किन मानसूनी पवनों के कारण होती है? जो राज्य में वर्षा होती है अधिकांश वो कौन सी पवनों के कारण होती है दोस्तों? दक्षिण पश्चिमी पवनों के कारण। ऑप्शन एक आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से सुमेलित नहीं है। निम्न में से सुमेलित नहीं है, कौन सा नहीं है? देखिए पहला है सर्वाधिक शुष्क जलवायु वाला जिला जैसलमेर, सही है। सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान माउंट आबू, सही है। सर्वाधिक वर्षा वाला जिला, सर्वाधिक वर्षा वाला जिला क्या यहां पे क्या है आपके कि सर्वाधिक वर्षा वाला जिला जैसलमेर नहीं है दोस्तों। न्यूनतम वर्षा वाला जिला श्री गंगानगर, ये भी नहीं है। ये दोनों ही गलत है दोस्तों। तो यहां पे आपके तीन और चार है, ये दोनों असुमेलित है। नेक्स्ट में चलते हैं। निम्न में से असंगत है, इनमें से असंगत को छांटना है दोस्तों। चलते हैं पहले में, वर्षा होने वाले दिनों की सर्वाधिक संख्या झालावाड़ जिले में, सही बात है दोस्तों ये। वर्षा होने वाले दिनों की न्यूनतम संख्या जैसलमेर जिले में, ये भी सही है। सर्वाधिक वर्षा वाला जिला झालावाड़, ये भी सही है। सबसे न्यूनतम वर्षा चूरू, यहां पे दोस्तों बात हम जैसलमेर की कर सकते हैं। सबसे न्यूनतम जो वर्षा होती है वो कहां पर? जैसलमेर में। यहां पे चूरू दिया गया है तो ये भी क्या है आपका असंगत है, तो यहां पे सही रहेगा चार नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्न में से असंगत कौन सा है दोस्तों, बताना है आपको। राज्य में वार्षिक वर्षा का सर्वाधिक औसत दक्षिणी अरावली और दक्षिणी पूर्वी पठारी भाग में 90 सेमी से अधिक है, सही है। राज्य में वर्षा के दिनों की संख्या दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर कम होती जाती है, यह भी सही है। राज्य में सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान सिरोही जिले में माउंट आबू है, जहां वार्षिक वर्षा का औसत डेढ़ सौ यानी 150 सेमी से अधिक है, यह भी सही है। राज्य में मानसून का प्रत्यावर्तन काल जुलाई जून से जुलाई तक है, यह गलत है दोस्तों। ऑप्शन चार आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं।
सामान्यतया राजस्थान को कितने जलवायु क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है? कितने जलवायु क्षेत्रों में राजस्थान को विभाजित किया जाता है दोस्तों? पांच जलवायु क्षेत्रों के अंदर। राज्य में ग्रीष्म ऋतु में सर्वाधिक आंधियां किस जिले में चलती है? ग्रीष्म ऋतु होती है उसके अंदर सर्वाधिक आंधियां कौन से जिले में चलती है? तो यहां पे आपका सही रहेगा श्रीगंगानगर, ऑप्शन तीन यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। कोपेन के वर्गीकरण के अनुसार गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर में किस प्रकार की जलवायु मिलती है? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। किस प्रकार की जलवायु मिलती है दोस्तों गंगानगर, हनुमानगढ़ और बीकानेर के अंदर? B S H W, option एक सही रहेगा। कोपेन के वर्गीकरण के आधार पर निम्नलिखित में से कौन सा डूंगरपुर जिले के लिए है? डूंगरपुर जिले के लिए कौन सा वर्गीकरण है कोपेन के अनुसार दोस्तों? कौन सा है? ए डब्ल्यू, ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही रहेगा। दोनों ही इंपॉर्टेंट है, कोपेन से संबंधित एग्जाम के अंदर क्वेश्चन आता रहता है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। राजस्थान में निम्नलिखित में से किस जिले में वार्षिक वर्षा में अधिकतम विषमता पाई जाती है? किस जिले में वार्षिक वर्षा में अधिक विषमता पाई जाती है? जैसलमेर जिले में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर 22, राजस्थान के कौन से जिले आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदान कृषि जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आते हैं दोस्तों? कौन से जिले हैं जो आर्द्र दक्षिणी पूर्वी मैदानी कृषि जलवायु प्रदेश के अंतर्गत आते हैं? राजसमंद, भीलवाड़ा तथा चित्तौड़गढ़। ऑप्शन एक आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अच्छा क्वेश्चन आया दोस्तों, कथन वाला, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी यही है। पहला है दोस्तों कथन एस, राजस्थान में जनसंख्या का वितरण असमान है। कारण आर, राज्य में जलवायु तथा उच्चवयी कारकों की में विविधता पाई जाती है। तो दोस्तों यहाँ पे एस और आर दोनों के दोनों कथन आपको क्या लग रहे हैं? क्या गलत है, क्या सही है? एक गलत है, एक सही है। मित्रों यहाँ पे दोनों के दोनों कथन है आपके जो सही है दोस्तों, सही रहेगा चार, एस तथा आर दोनों सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं 24 नंबर, राजस्थान में संभाव्य वाष्पीकरण वाष्पोत्सर्जन की वार्षिक दर सर्वाधिक किस जिले में है? वाष्पोत्सर्जन या वाष्पीकरण की दर वार्षिक दर है वो किस जिले की है सर्वाधिक दोस्तों? जैसलमेर जिले की। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार राजस्थान के किस प्रदेश में एडब्ल्यू प्रकार की जलवायु पाई जाती है? कौन से प्रदेश के अंदर राजस्थान में एडब्ल्यू प्रकार की जलवायु मिलती है दोस्तों? दक्षिणतम प्रदेश के अंदर, पठारी भाग है उसके अंदर। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं। निम्न में से राजस्थान के किस भाग में सर्वाधिक वर्षा की परिवर्तितता पाई जाती है? सर्वाधिक वर्षा है उसमें परिवर्तन कौन से भाग में मिलता है दोस्तों? सुदूर पश्चिमी भाग के अंदर। ऑप्शन एक सही रहेगा। राजस्थान में कृषि जलवायु प्रदेश थ्री बी बाढ़ प्रभावित पूर्वी मैदान में कौन सा जिला सम्मिलित नहीं किया जाता है इनमें से दोस्तों? जो बाढ़ प्रभावित हो या फिर कृषि जलवायु प्रदेश थ्री बी में आता हो वो, उसके अंदर करौली सम्मिलित है, धौलपुर सम्मिलित है, भरतपुर सम्मिलित है, टोंक नहीं है, तो ऑप्शन एक आपका यहां पे सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं अट्ठाईस में, निम्नांकित में से कौन सा राजस्थान की जलवायु को प्रभावित करने वाला आधारभूत तत्व है? राजस्थान की जलवायु को प्रभावित करने वाला आधारभूत तत्व कौन सा है दोस्तों? समुद्र से दूरी। समुद्र से दूरी होने के कारण ही राजस्थान के अंदर वर्षा बहुत कम मात्रा में हो पाती है। तापमान, वनस्पति, ये तो है ही है दोस्तों। नेक्स्ट है दोस्तों हमारा उनतीस नंबर, राजस्थान में मरुस्थलीकरण की सबसे प्रभावी प्रक्रिया कौन सी है? मरुस्थलीकरण की सबसे प्रभावी प्रक्रिया कौन सी है? वनस्पति अवनयन। ऑप्शन तीन सही रहेगा। नेक्स्ट में चलते हैं, थार्नवेट जलवायु वर्गीकरण के अनुसार राजस्थान का अधिकांश भाग जिस जलवायु प्रदेश में पाया जाता है वह है। यहां पर बात हो रही है थार्नवेट के अनुसार, तो थार्नवेट के अनुसार राजस्थान का जो अधिकांश भाग है दोस्तों वो डी ए डब्ल्यू जलवायु प्रदेश में पाया जाता है दोस्तों। राजस्थान में लौटते मानसून की है, राजस्थान में जो मानसून है वो कब लौटता है? अक्टूबर से दिसंबर। तीन नंबर ऑप्शन है जो आपका यहां पे सही रहेगा दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं बत्तीस नंबर, राजस्थान के जिले में सबसे अधिक दैनिक तापांतर पाया जाता है कौन से जिले में? चूरू के अंदर। यह इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यहां पे बहुत सारे साथी जैसलमेर कर देते हैं, वो गलत हो जाएगा। निम्न में से किस जिले को राजस्थान में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा प्राप्त होती है? सर्वाधिक वार्षिक वर्षा कौन से जिले को प्राप्त होती है? इनमें से सिरोही को। ऑप्शन एक सही रहेगा। और चलते हैं मित्रों अंतिम क्वेश्चन की ओर। चौंतीस क्वेश्चन ही है आज के इस वीडियो में। राजस्थान में सर्वाधिक वार्षिक वर्षा किस स्थान पर होती है? तो यहां पे आपका सही रहेगा माउंट आबू दोस्तों, एक नंबर ऑप्शन। तो मित्रों ये चौंतीस क्वेश्चन इस वीडियो में आपने देखे, आपने कितने क्वेश्चन यहां पे सही किए अब जल्दी से कमेंट करके बता दें, और वीडियो कैसा लगा ये भी साथ में कमेंट करके जरूर बताएं। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।